ayushman भारत योजना की नए पोर्टल को लॉन्च किया गया है। इस पोर्टल पर विजिट करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। उस लिंक को क्लिक करने के बाद आप लोग इस पोर्टल पर आ सकते हैं। भारत सरकार और राज्य सरकारों की योजनाओं में से सबसे बड़ी योजनाओं में से आयुषमान भारत योजना है। इस योजना के माध्यम से हर परिवार को हर साल पाँच लाख रुपए मुफ्त इलाज करने के लिए दिया जाता है। अगर आप लोग गुजरात से हैं तो आप लोग को आयुषमान भारत योजना की ओर से 10 लाख रुपए हर परिवार को मुफ्त इलाज करने के लिए दिए जाएंगे, क्योंकि गुजरात सरकार की ओर से आयुषमान भारत योजना में मुख्यमंत्री अमृतम और मुख्यमंत्री अमृतम वात्सल्य योजना को जोड़ा गया है, इसलिए गुजरात सरकार की ओर से पाँच लाख रुपए और केंद्र सरकार की ओर से पाँच लाख रुपए दिए जाएंगे। वैसे भारत सरकार की ओर से हर स्टेट में पाँच लाख रुपए मुफ्त इलाज करने के लिए दिया जाता है। आप लोग इस पोर्टल के जरिए जिनकी EKYC करना बाकी होगा वो लोग EKYC कर सकते हैं। इस पोर्टल के जरिए ayushman card को डाउनलोड कर सकते हैं और इस पोर्टल के जरिए जिनकी EKYC हो चुकी है वो लोग दोबारा EKYC करना चाहते होंगे वो लोग KYC कर सकते हैं और अपना फ़ोटो चेंज कर सकते हैं। 2000 के जनगणना के बाद जिन जिन परिवार को पीएम लेटर मिला होगा और उन परिवार में से जिनका नाम ayushman card के लिस्ट में नहीं होगा उनका नाम राशन कार्ड के माध्यम से ऑटोमेटिकली ayushman card की लिस्ट में जुड़ जाएगा। पर ऐसे व्यक्ति का नाम रेशन कार्ड में भी होना जरूरी है। तो आप लोग ऐसे परिवार से आते होंगे जिनका नाम ayushman card की लिस्ट में नहीं था, लेकिन राशन कार्ड के माध्यम से ऑटोमेटिकली ayushman card की लिस्ट में जुड़ जाता है, तो आप लोग इस पोर्टल के जरिए उनकी EKYC कर सकते हैं और EKYC करने के बाद 24 घंटे के अंतराल में आप लोग ayushman card को डाउनलोड कर सकते हैं। यह सारे प्रोसेस को समझने के लिए आप लोगों को इस वीडियो को अंत तक देखना जरूरी है। आप सभी से हमारी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो काफ़ी लंबा हो सकता है, लेकिन इस वीडियो में आप लोगों के लिए हमने सटीक इन्फॉर्मेशन देने का प्रयास किया है, इसलिए आप लोगों से हमारी गुजारिश है कि आप लोग कहीं पर भी इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। इस पोर्टल पर बिना साइन अप किए आप लोग लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग को बेनिफिशरी पर टिक करना है, उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करना है, उसके बाद वेरीफाई वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। वेरीफाई करने के बाद ऑथ मोड ऑटोमेटिकली यहाँ पर चेंज हो जाता है। उसके बाद आपके मोबाइल पर एक ओटीपी भेजा जाता है। ओटीपी आने के बाद आप लोग को यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर दिया हुआ कैप्चा आप लोग यहाँ पर फिल करेंगे।
उसके बाद आप लोग को यहाँ पर लॉगिन वाला आइकन पे क्लिक कर देना है। सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर स्टेट सिलेक्ट करना है। आप लोग के सामने स्टेटों की लिस्ट आ जाएगी। सेतु Pmjay पोर्टल पर कम स्टेट के नाम थे, लेकिन इस पोर्टल पर सभी स्टेट के नाम दिए गए हैं। उसके बाद यहाँ पर योजना ऑटोमेटिकली आ जाती है। उसके बाद आप लोग को डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है। आप लोग के सामने यहाँ पर लिस्ट आ जाता है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर सर्च बाय का ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप लोग यहाँ पर नाम के माध्यम से, फैमिली आईडी के माध्यम से और आधार कार्ड के माध्यम से आप लोग आपका लिस्ट को ढूंढ सकते हैं। यहाँ पर हमने आधार वाला ऑप्शन चूज़ किया है और हर किसी के पास आधार कार्ड नंबर होता है, तो आप लोग यहाँ पर आधार कार्ड नंबर एंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सर्च वाला आइकन पे क्लिक करेंगे। जिन जिन व्यक्तियों का आयुष्मान कार्ड की लिस्ट में नाम था उनका नाम भी यहाँ पर आ जाता है और जिन व्यक्तियों का आयुष्मान कार्ड की लिस्ट में नाम नहीं था लेकिन राशन कार्ड के माध्यम से यहाँ पर नाम जुड़ जाता है। हमारे केस में ऐसा ही हुआ है, आप लोग को यहाँ पर हम बताएंगे। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं सोर्स एन एफ एस ए यानी कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट यानी कि रेशन कार्ड के माध्यम से यहाँ पर लिस्ट आ गया है। तो आप लोग को पता ही होगा, जिन लोगों के पास रेशन कार्ड है उन व्यक्तियों को रेशन कार्ड के साथ आधार कार्ड लिंक करवाना होता है। तो हमने आधार कार्ड के माध्यम से यहाँ पर लिस्ट ढूंढने का प्रयास किया था, तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली जिनका भी रेशन कार्ड में नाम था यहाँ पर आ गया है। और इस लिस्ट में एक ऐसे व्यक्ति है जिनका आयुष्मान कार्ड के लिस्ट में नाम नहीं था, तो उनका नाम भी यहाँ पर राशन कार्ड के माध्यम से आ गया है। तो यहाँ पर आप लोग को दिखाते हैं EKYC. तो जिनका आयुष्मान कार्ड बन चुका है यहाँ पर वेरीफाई लिखा आ गया है। कार्ड स्टेटस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर नॉट जनरेट लिखा हुआ है। एक्शन में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर EKYC करने का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर EKYC करने के लिए क्लिक करेंगे। तो आप लोग आयुष्मान कार्ड के लिस्ट में दो तरीके से नाम ऐड कर सकते हैं। इस पोर्टल के जरिए भी आप लोग ऐड कर सकते हैं, या तो रेशन कार्ड में नाम नहीं होगा तो रेशन कार्ड में आप लोग नाम जोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली उनका नाम आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग को एक बात बताना चाहता हूँ, जिनकी EKYC करना बाकी है और जिस व्यक्ति की EKYC हो चुकी है वो व्यक्ति दोबारा EKYC करना चाहता है, तो दोनों की प्रोसेस सेम ही है, लेकिन KYC करने के लिए आप लोग को अलग से एक ऑप्शन दिया जाता है।
वहां से आप लोग दोबारा EKYC कर सकते हैं। आप लोग को बाद में हम बताएंगे। जिनके पहले से EKYC करना बाकी है वो लोग यहां पर क्लिक करेंगे। रेशन कार्ड में आधार कार्ड लिंक होने की वजह से यहां पर आधार कार्ड आ जाता है। यहां पर वेरीफाई वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद टर्म एंड कंडीशन आ जाएगी। नीचे यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर कंसर्ट देंगे। उसके बाद यहाँ पर अलाउ वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर जुड़ा होगा उस पर ओटीपी भेजा जाता है। ओटीपी आने के बाद यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ऑथेंटिकेट वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फैमिली के सभी सदस्यों का यहाँ पर नाम आ जाएगा। जिनकी EKYC करना है उनके सामने बड़ा सा बॉक्स बन जाता है। उसके बाद आप लोग को नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आप लोग को EKYC करने के लिए तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, आधार ओटीपी, फिंगरप्रिंट और इरिस। तो यहाँ पर आप लोग सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर वेरीफाई वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग के सामने टर्म एंड कंडीशन आ जाएगी। यहाँ पर कंसेंट देंगे। उसके बाद अलाउ वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होता है उस पर दोबारा ओटीपी भेजा जाता है। ओटीपी आने के बाद आप लोग यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद आपकी ओटीपी ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाती है। उसके बाद जिस व्यक्ति का आप लोग KYC करना चाहते हैं उसकी डिटेल आप लोग के सामने यहाँ पर आ जाती है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर लाइव फोटो कैप्चर करना होता है, तो यहाँ पर आप लोग क्लिक करेंगे। उसके बाद आप लोग के सामने कैमरा स्टार्ट हो जाता है, तो आप लोग को लाइव फोटो कैप्चर करना होगा। उसके बाद मोबाइल नंबर को ऐड करने के लिए यहाँ पर येस करेंगे। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करना है। उसके बाद वेरीफाई वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी आने के बाद आप लोग को फिल करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ का ईयर सिलेक्ट करना है, किस साल में आपका जन्म हुआ था। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर रिलेशन चूज़ करना है। जिनके आप लोग KYC कर रहे हैं आपके फैमिली के हेड के साथ उनका क्या रिलेशन है, आप लोग को यहाँ पर चूज़ कर लेना है। आप लोग के सामने लिस्ट आ जाएगी। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर पिन कोड नंबर एंटर करना है। यहाँ पर स्टेट का नाम ऑटोमेटिकली आ जाता है। उसके बाद आप लोग यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट का नाम चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर रूरल या तो अर्बन चूज़ करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर सब डिस्ट्रिक्ट का नाम चूज़ करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर विलेज चूज़ करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर सबमिट कर देना है। उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं सक्सेसफुली EKYC हो चुका है। EKYC होने के बाद आप लोग 24 घंटे के अंतराल में आयुष्मान कार्ड को डाउनलोड भी कर सकते हैं।
अभी आप लोग को हम बताएंगे आयुष्मान कैसे डाउनलोड किया जाता है और जिनकी पहले से EKYC हो गई है वो लोग कहां से EKYC दोबारा कर सकते हैं और जिनका ayushman card के लिस्ट में नाम नहीं है वो लोग नाम कहां से ऐड कर सकते हैं। इसके लिए दोबारा हमें होम पेज पर आना होगा। ayushman card download करने के लिए यहाँ पर डाउनलोड वाला आइकन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर रेडो EKYC यानी कि जिनकी पहले से EKYC हो गई है वो लोग इस ऑप्शन के माध्यम से EKYC दोबारा कर सकते हैं। और ayushman card के लिस्ट में नाम ऐड करने के लिए आप लोग ऐड फैमिली मेंबर वाला ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। ayushman card download करने के लिए आप लोग के सामने यहाँ पर सभी फैमिली मेंबरों का नाम आ जाता है। जिनका भी आप लोग ayushman card download करना चाहते होंगे उसके सामने आप लोग को टिक करना होगा, या तो आप लोग सभी मेंबरों का एक साथ में ayushman card download कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद आप लोग को नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आप लोग को कार्ड व्यू देखने मिल जाएगा। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर डाउनलोड वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग के सामने ayushman card पीडीएफ में डाउनलोड हो जाता है। तो यहाँ पर पीडीएफ वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से आप लोग को पीडीएफ में ayushman card मिल जाता है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, अगर आप लोग गुजरात से होंगे तो आप लोग को गुजरात सरकार की ओर से और भारत सरकार की ओर से पाँच पाँच लाख रुपए मिलाकर दस लाख रुपए तक आप लोग को हर सालाना मुफ्त इलाज करने के लिए दिया जाएगा। उसके बाद आप लोग नीचे यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आप लोग को माननीय प्रधानमंत्री जी का तस्वीर मिल जाता है। उसके नीचे आप लोग स्क्रॉल डाउन करेंगे, आप लोग को यहाँ पर डिस्क्रिप्शन मिल जाता है। और यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे हर परिवार को हर साल पाँच लाख रुपए तक मुफ्त इलाज करने के लिए पाँच लाख रुपए दिए जाएंगे और ये गारंटी के साथ दिए जाएंगे। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड आप लोग को हमारी ओर से जो भी इन्फॉर्मेशन बताई गई है आप लोग को बहुत पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने मित्रों के साथ। मन में अगर किसी भी तरह का सवाल या कन्फ्यूजन या सुझाव होगा आप लोग हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं।